तो गाईज मैं हूँ आई शौरा आप देख रहे हैं रेसल इंडिया सु आगता है आपका आज की इस वीडियो में जा पर हम बात करने वाले हैं आज वी फ्राइडे नाइट स्मैक डाउन की सेकंड लाज शो बिफोर रेसल मेनिया जो आज स्मैक डाउन का देखने को मिला एक पहली न्यूज यह है कि कल यहाँ पे किचनल में होने वाला है WWE का लाइव इवेंट जो कि Monday Night Raw के सूपरस्टार्स को फीचर करेगा Finn Balor, Seth Rollins, Kevin Owens, Becky Lynch, Rhea Ripley और भी कई सारे सूपरस्टार्स आ रहे हैं और मैंने आपको बोला था कि मैं उसके अंदर जाने की कोशिश करने वा आटके और जबकि मैं पहले इंडिया वाले इवेंट में भी जा चुका हूँ, कल मैं आपको पूरा मतलब अपना experience शेयर करने वाला इस चैनल पे vlogging चैनल के उपर बहुत entertaining रहने वाला है, मैं बहुत excited हूँ, Seth Rollins को देखने के लिए especially and that too from ringside, तो goosebombs आरे हैं बात बोलते तो आप मेरा vlogging चैनल जरूर सब्सक्राइब करके रखें कि वहाँ पे पूरा full vlog आएगा, यहाँ पे मैं आपको updates दूँँगा, definitely, link is in the description, दूसरी ये बात है कि अगर आपको लग रहा है मेरी आवास थोड़ी low है तो वह इस वज़ा से, क्योंकि finally इतने time बाद सिर्फ reviews बना बनागे, इस चैनल के उपर guys, एक सीरीज आने वाली है, and that is WWE Evil, एक बहुत कमाल की heels के उपर documentary निकाली है, Peacock ने, और उसका पहला episode कल आपको देखने को मिलेगा, on Roman Reigns, बहुत कमाल की वीडियो रहने वाली है, stay tuned for that, और धीरे धीरे guys, चलो है वो content में आपको बोला था, back on track काईगा, I know time जादा ले रहा है, जितना मलब होना चाहिए उससे, लेकिन I hope आप लोगों को इस चीज पसंद आएगी, about time में waste करूँगा नहीं, लेकिन I am going to move into my Smackdown review, और Brock Lesner इसको start करते हैं, उनकी interview होती है, backstage और वो कहते हैं, मैं आज Roman Reigns के लिए आपे आके wait कर रहा हूँ मुझे बात बोली गई है कि मैं Roman को तब सक अटैक नहीं कर सकता, जब तक वो मुझे मतलब बिल्कुल provoke नहीं करता, यानि कि वो मुझे मजबूर नहीं करता, उसे मारने के लिए, लेकिन वो कहते हैं, मैं आराम से Roman Reigns की wait करूँगा, उसके locker room में, मैं उसके लिए नहीं सुनने को मिलता है, जहां पर वो कहते हैं कि इस तरीके से मैं पूरी New York की city घूम रहा हूँ, मैंने काफी अच्छा lunch करा, एक steak house के अंदर, और उसके बाद वो कहते हैं मैं अब आने वाला हूँ Madison Square Garden की तरफ, जहां मैं रुकूँँगा, और Brock Lesnar की वो moment याद करूँगा, में main event में क्या हुआ guys, उसके बारे में हम बात करते हैं, इसके बाद guys हमें Shinsuke Nakamura का match देखने को मिलता है against Jimmy Uso, और ये काफी अच्छा wrestling match था, लोग इसको enjoy कर रहे थे, और Jay Uso कोशिश करते हैं interfere करने के लेकिन वो ये चीज़ काम नहीं आपाती, books जो हैं वो attack करते हैं Jay Uso को बहुत unfortunately death हुई थी, वो जो हैं इस साल hall of fame में ultimate warrior के warrior award के लिए nominee हैं और उनको वो award दिया जाएगा, तो next week hall of fame होगी right after smackdown, जहाँ पर शायद gas part भी induct होंगे और साथ की साथ obviously undertaker जिनको Vince McMahon खुद induct करने वाले है, कमाल की night रहने वाली है next Friday after smackdown, इसके बाद Kofi Kingston का match होने वाला ह होता है Ridge Holland के साथ एक बार फिर से rematch, लेकिन Kofi introduce करते है Xavier Woods को, जो कि एक injury से deal होके वापिस आये हैं और उनका return हमें देखने को मिला, तो Kofi की जगह actually Xavier Woods इस match को लड़ते हैं और वो Ridge Holland को काफी जल्दी हरा भी देते हैं, Sheamus, Butch और Ridge Holland जो कि एक अच्छा trio लग रहा है, उनको strong काफी दिखाया जारे हैं लेकिन वो match हार चुके हैं, तो I don't know क्या plans हैं यहापी Kofi Kingston और Xavier Woods के wrestling मीन आगे, लेकिन हमें आज देखने को मिला, इसके पाद Ronda Rousey आते हैं रिंग के अंदर, और यह जो प्रोमो आज उनकी तरस से सुनने को मिला है भाई, पूरे तरीके से F-du अब था, मलब उन्होंने बॉच करा प्रोमो के अंदर, SmackDown Women's Champion को उन्होंने Women's SmackDown Champion बोला, और वो कह रही है, फ़ही फिर इसमें Women's क्यों डागते हैं, सिरफ SmackDown Champion होना चाहिए, और Charlotte actually में SmackDown पर थी नहीं, वो सामने आती हैं स्क्रीन के उपर, और यह दोनों एक पार फिर से व लेकिन यह पूरे प्रोमो में crowd dead था, और मेरा इसके अंदर कोई interest आया नहीं, और यहाँ पर रॉंडा गहते हैं, मैं 14 साल की जब फर्स टाइम मेरी arm टूटी थी, और मुझे अब count भी नहीं है कि कितनी बार वैसा मेरे साथ हो चुका है, तो तुम्हारे लिए जबकि एक ब तो रिकोशे कहते हैं, ऐसे मैं तुम्हें आज जाने नहीं दूँगा, हुंबर्तो तुम रिंग में आओ, और तुम्हारे साथ मैं मैच लड़ना चाता हूँ, तो यह भी एक champions contender match था, और रिकोशे outside the ring होते हैं, इंजल कार्जा यहाँ पर रिकोशे का pair पकड़ लेते हैं और count outs हैं यहाँ पर जो है रिकोशे एक्चुली इस मैच को हार गए, तो एंजल कार्जा और हुंबर्तो करियो, दोनों number one contenders बन चुके हैं for the title, और next week guys हमें intercontinental championship का triple threat match देखने को मिलेगा, जिसका मतलब यह भी है कि probably रिकोशे विल miss WrestleMania और अगले अफते SmackDown पर वो title match होगा, साथ के साथ WWE ने ये भी announce कर दिया है कि Andre the Giant Memorial Battle Royale जो WrestleMania में होती थी, वो अगले अफते SmackDown पर होगी और उसमें Finn Balor और Damien Priest है, यानि कि United States Championship का match भी हमेश आद अब WrestleMania में देखने को ना मिले, I don't know इसके बारे में मेरा क्या कहना है कि आप दोनों midcard titles WrestleMania में फीचर ही नहीं होगे, य बहुत बिकार बात है, क्या आपको लगता है और match होगा अब बाद में WrestleMania में, अपने opinions मुझे comments में बताएं, इसके बाद बात करते हैं guys, तो ringside पर Austin Theory आके जड़ा सा attack करते हैं Pat McAfee को, वो पीछे-पीछे बागते हैं उनके, लेकिन Austin Theory चले जाते हैं Mr. McMahon के कमरे में और वाप Battle 4-way match देखने को मिलता है, जहां पे चार women's team के एक-एक participant लड़ रहा है, एक ठीक-ठाक match था, कुछ cool moments देखने को मिले है Rhea Ripley Sasha की तरफ से, और end में Sasha Banks से रा रहती है Rhea Ripley, Queen Zelina और Shaina Baszler को to win the match, I think उनके सबसे ज़ादा chance है to win the titles, और Sasha और Naomi को काफी strong भी दिखाया जा रहा ह और finally show के main event में Roman Reigns arrive होते है, smackdown में, काफी लंबी चोड़ी उनकी entrance, वो ring में आके खड़े होते हैं, और वो बात करते हैं कि अब Brock Lesnar अभी भी actually मिरे locker room में बैठे हैं, तो locker room पुरा दिखाया जाता है, और पूरा वो बुरे तरीके से destroyed है, लेकिन Brock अब वहां पे है नहीं, त तो Roman Reigns को चिंता हो रही है, पॉल एमन डरे पड़े हैं, कि भाई Brock Lesnar के साथ क्या होने वाला है, और Brock Lesnar finally screen पर आते हैं, उनके पास ये हतोरा टाइप कुछ है, और वो Roman Reigns की गाड़ी पुरे तरीके से एक बाद फिर से तोड़ देते हैं, second week की नरो, शायद Brock खुश नहीं मैं रोमन के लिए गाड़ी लाया, वो उसमें क्यों नहीं आ रहा भाई, तो शायद Brock को उस बाद से कुंदक थी, लेकिन रोमन कहते है माईक लिए कि Brock की Wrestlemania में कोई weapon allowed नहीं होगा, तो Brock कहते है, रोमन तुमारी बाद ठीक है, वो फैक्त हैं, वेपन को और रिंग के अंदर आते हैं, लेकिन रोमन रेंज एक बार फिर से भाग जाते हैं, क्योंकि Brock entrance वे से नहीं, पीछे से आते हैं, और announcers desk पे खड़े हो जाते हैं, काफी सारी security थी, उसोस थे, और Brock ने एक बार फिर से security को बुरे थरीके से destroy कर दिया, और उसोस रोमन रेंज वहां से भाग जाते ह लेकिन इसके बाद back से जाके gorilla position से रोमन रेंज एक प्रोमो कट करते हैं, चोटा सार कहते हैं, at WrestleMania Brock you are going to acknowledge me as the undisputed universal champion, तो ये इस तरीके से smackdown होती है, खतम Brock Lesnar हस रहे थे, obviously आज उनको allowed नहीं था रोमन रेंज को attack करना, ये दोनों बंदे RAW में भी आएंगे, I think smackdown में भी आए है शायद जो इनके बीच में दिखाना जाते हैं, अगले हफ़ते के RAW और smackdown शायद super show type होगी, दोनों ब्रैंड्स के superstar show पे रह पाएंगे, to build for WrestleMania, तो guys यह था आपका smackdown का review, अगर वीडियो आपको पसंद आई है, like करें, WWE evil के लिए बने रहें, और definitely कल का जो event है, मैं कुछ पोस्ट करूँगा जरूर, Instagram के उपर तो मुझे माँ फॉलो करें, और proper vlog तो आपको देखने को मिलेगाई, अगर आप excited है guys, तो subscribe भी करें, thank you so much for watching, मैं हूँ आइश और आप देख रहे हैं, Wrestle India